हाँ जी बच्चों, गुड इवनिंग। आज की क्लास में बेटा हमने पढ़ना है procedure, procedure of hearing the appeal. हाँ जी बेटा, Appellate Tribunal जो है वो appeal की जो सुनवाई करता है उसके लिए प्रोसेस कौन सा फॉलो किया जाता है उसके लिए, ठीक है। कल मैंने आपको Appellate Tribunal का स्ट्रक्चर बताया था। हाँ जी बेटा, Appellate Tribunal के स्ट्रक्चर में आपको मैंने क्या बताया था? हाँ जी बेटा, सबसे पहले, हाँ जी बेटा, सबसे पहले नंबर पे बेटा कौन होता है? सबसे पहले नंबर पे होता है प्रेसिडेंट, Appellate Tribunal का प्रेसिडेंट। हाँ जी बेटा, प्रेसिडेंट के नीचे बेटा कौन काम करता है? प्रेसिडेंट के नीचे बेटा होता है सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है जी। और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के नीचे बेटा कौन काम करता है? इसके नीचे होते हैं वाइस प्रेसिडेंट्स। ये बेटा एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, वाइस प्रेसिडेंट कई हो सकते हैं। लो मैंने लिख दिया, बहुत सारे वाइस प्रेसिडेंट बेटा हो सकते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले नंबर पे है प्रेसिडेंट, फिर बेटा होता है सीनियर वाइस प्रेसिडेंट और फिर वाइस प्रेसिडेंट। और इसके नीचे, एक मिनट बेटा मैं म्यूट कर दूं आपको, हाँ चलो। हाँ जी बेटा देखिए, Appellate Tribunal का जो स्ट्रक्चर है उसमें सबसे पहले नंबर पे मैंने बताया था प्रेसिडेंट होता है, प्रेसिडेंट के नीचे बेटा senior vice president, senior vice president के अंडर वाइस प्रेसिडेंट्स, और उसके नीचे बेटा अदर मेंबर्स, उसके बाद होंगे अदर मेंबर्स। हाँ जी बेटा, अदर मेंबर्स बेटा दो तरह के होंगे, एक अकाउंटेंट मेंबर और एक बेटा बताया था आपको जुडिशियल। और प्रेसिडेंट कौन बन सकता है उसके लिए मैंने कल आपको बताया था, प्रेसिडेंट बनने के लिए जो व्यक्ति हाई कोर्ट का सिटिंग या रिटायर्ड जज हो और कम से कम सात साल, कम से कम वो सात साल हाई कोर्ट का जज रह चुका हो, सिटिंग जज भी हो सकता है या रिटायर्ड जज, या ट्रिब्यूनल का जो वाइस प्रेसिडेंट होता है उसको प्रमोट करके भी प्रेसिडेंट बनाया जा सकता है। कल वो सारी बातें हमने डिस्कस कर ली थी। अच्छा, अब यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, ये जो स्ट्रक्चर मैंने आपको कल लिखवाया था, इसके बाद आगे का जो स्ट्रक्चर है, ये बेटा जो अदर मेंबर्स हैं, जो ट्रिब्यूनल के अदर मेंबर हैं, इनके आगे बेंचेस बनाए जाते हैं। हाँ जी बेटा, इनके आगे क्या बनाए जाते हैं? बेंचेस।
अब बेंचेस का क्या मतलब है? हाँ जी बेटा, अदर मेंबर्स के आगे क्या बनेंगे? बेंचेस। तो आज हमने ये करना है कि Appellate Tribunal के जो बेंचेस हैं वो बेंचेस कैसे बनाए जाते हैं, एक बेंच में कितने मेंबर हो सकते हैं, ठीक है, और सुनवाई कैसे की जाती है। ये बेटा आज का हमारा डिस्कशन का टॉपिक रहेगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं बेंचेस के बारे में। बेंचेस का मतलब बेटा यहाँ पर वो बेंचेस नहीं है जिनके ऊपर आप कॉलेज में बैठते हैं। बेंचेस का मतलब यहाँ पर है ग्रुप ऑफ जजेस। बेंचेस का मतलब बेटा यहाँ पर क्या है, सुनिए ध्यान से। बेंचेस का मतलब होता है ग्रुप ऑफ जजेस, जिसको हम पैनल बोलते हैं। हाँ जी बेटा, ग्रुप ऑफ जजेस को क्या बोलते हैं? पैनल ऑफ जजेस, ठीक है। तो जो जजेस का पैनल बनेगा या जजेस का ग्रुप बनेगा जो हमारे मामले की क्या करेगा, सुनवाई करेगा, उसको बेंच बोला जाता है। हाँ जी बेटा, बेंच का मतलब क्या है? बेंच का मतलब है जजेस का वो पैनल जो करदाता के केस की सुनवाई करेगा, ठीक है जी, उसको बेटा हम बेंच बोल देते हैं। तो ये जो बेंचेस हैं ये कैसे फॉर्मुलेट किए जाते हैं और कितने बेंचेस आज तक एट प्रेजेंट, आज की डेट में कितने बेंच इंडिया में काम कर रहे हैं, उन, उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। हाँ जी बेटा, चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे लेके चलता हूँ आपको। हाँ जी बेटा, देखिए फॉर्मेशन ऑफ बेंचेस, हमने बात करनी है बेंचेस की फॉर्मेशन क्या होती है। अभी अभी मैंने बताया बेंचेस का मतलब बेटा क्या होता है। बेंचेस का मतलब होता है, बेंच का मतलब होता है ग्रुप ऑफ जजेस। हाँ जी बेटा, बेंच का मतलब है ग्रुप ऑफ जजेस। ग्रुप ऑफ जजेस को बेटा हम क्या बोलते हैं? पैनल। इसको पैनल भी कह सकते हैं, पैनल ऑफ जजेस। इसका जो मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड पैनल ही है, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, Appellate Tribunal ITAT 1941 में बना था। ध्यान से सुनिएगा, कौन से ईयर में बना था? 1941 में। Income Tax Appellate Tribunal जो संस्था है ये 1941 में बनाई गई थी। कितने मेंबर्स के साथ? 6 मेंबर के साथ। उस टाइम बेटा 6 मेंबर थे और उस टाइम पूरे इंडिया में, पूरे इंडिया में केवल 3 बेंचेस थे। ये पहले मैं 1941 की बात कर रहा हूँ। 1941 में 6 मेंबर से शुरुआत हुई थी और कितने बेंचेस थे? 3 बेंचेस। 3 बेंचेस बेटा बनाए गए थे, एक दिल्ली, एक मुंबई, उस टाइम मुंबई को बॉम्बे बोलते थे, और एक बेटा कैलकटा।
ठीक है जी। 1941 में शुरुआत हुई थी छह मेंबर से, और कितने बेंचेस थे? तीन बेंचेस। एक बेंच दिल्ली में काम करता था, एक कलकत्ता में और एक बॉम्बे में। आज की डेट में अगर मैं आज की डेट में बात करूं, आज की डेट में Income Tax Appellate Tribunal के अंदर एट प्रेजेंट, हाँ जी बेटा, 63 बेंचेस हैं। आज की डेट में 63 बेंचेस काम कर रहे हैं ऑल ओवर इंडिया। और कितनी लोकेशन को कवर करते हैं? 27 लोकेशन को। हाँ जी बेटा, 27 लोकेशन पे ये कवर कर रहे हैं। और जहाँ पर भी हाई कोर्ट की ब्रांचेज हैं, पूरे इंडिया में 25 हाई कोर्ट हैं, जहाँ पर भी हाई कोर्ट की ब्रांचेज हैं बेटा, वहाँ Income Tax Appellate Tribunal का ऑफिस या बेंच जरूर से जरूर मिलेगा। पूरे इंडिया में तिरसठ बेंचेज हैं जो कितनी लोकेशन पे काम कर रहे हैं? 27 लोकेशन पे काम कर रहे हैं। ठीक है जी। और हर एक उस शहर में जहाँ पे अपना हाई कोर्ट है वहाँ पे इसकी बेटा बेटा ब्रांच जरूर मिलेगी। जैसे अपने हरियाणा का हाई कोर्ट बताओ कहाँ पर है? हाँ जी बेटा, जरा चैट बॉक्स में लिखो, हरियाणा पंजाब का हाई कोर्ट कहाँ पर है, फटाफट से बता दो। हाँ जी बेटा, चंडीगढ़ में। वेरी गुड, रितिका का आंसर आया चंडीगढ़ में। तो चंडीगढ़ में एक ब्रांच इसकी जरूर मिलेगी बेटा, Income Tax Appellate Tribunal की एक ब्रांच चंडीगढ़ में मिलेगी। दिल्ली में हाई कोर्ट है, दिल्ली में भी इसकी ब्रांच मिलेगी। इलाहाबाद में है, इलाहाबाद हाई कोर्ट हम सुनते हैं, Allahabad high court, Allahabad high court में भी इसकी ब्रांच। तो कहने का मतलब 25 ब्रांचेज हैं हाई कोर्ट की बेटा। कितनी ब्रांचेज हैं हाई कोर्ट की ब्रांचेज हैं? 25। तो हाई कोर्ट की जितनी ब्रांचेज हैं वहां पे तो Income Tax Appellate Tribunal मिलेगा ही मिलेगा। चलो ये तो बातें आप लिख देना बेटा पेपर में, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ ग्रुप ऑफ जजेस की, जैसे पैनल की बात कर रहे हैं। पैनल बेटा तीन तरह का हो सकता है, ध्यान से सुनना। पैनल जो है तीन तरह का हो सकता है। हाँ जी बेटा, एक तो होता है single member, single member panel. एक होता है बेटा टू मेंबर्स, दो मेंबर्स का पैनल। और एक बेटा होता है मोर देन टू, दो से ज़्यादा मेंबर का पैनल। ठीक है बेटा, ये दो से ज़्यादा मेंबर का पैनल है। अब ध्यान से सुनना, हाई कोर्ट के अंदर, sorry, Income Tax Appellate Tribunal जो पैनल तैयार करता है वो पैनल तीन तरह के हो सकते हैं, single member panel, two members panel और मोर देन टू। जो टू मेंबर पैनल होता है बेटा, इसको बोलते हैं नॉर्मल। ये नॉर्मल, नॉर्मल पैनल ये होता है। ज़्यादातर जो पैनल है सुनवाई करने के लिए उसमें कितने जजेस होते हैं बेटा, कितने मेंबर्स होते हैं? दो।
ठीक है, ठीक है जी। अच्छा, अब ध्यान से सुनिएगा, नॉर्मल पैनल के अंदर कितने मेंबर्स होंगे? दो मेंबर होंगे। ये जो पैनल है जिसमें दो से ज़्यादा मेंबर हैं, दो से ज़्यादा मेंबर बेटा तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, सात भी हो सकते हैं। इसको बोलते हैं स्पेशल बेंच, इसको स्पेशल बेंच बोलते हैं। ये नॉर्मल बेंच है, या नॉर्मल पैनल कह लो या नॉर्मल बेंच कह लो। इसको बेटा स्पेशल पैनल कह लो या स्पेशल बेंच। और ये बेटा है सिंगल मेंबर, ठीक है जी, सिंगल मेंबर बेंच। पैनल का मतलब बेटा यहाँ पर है, सुनो ध्यान से, पैनल का मतलब है ग्रुप से, ग्रुप ऑफ जजेस, ग्रुप ऑफ मेंबर्स, ठीक है जी। अब सुनो ध्यान से मेरी बात, यहाँ पे जैसे मैंने तीन तरह के पैनल बताए आपको, हाँ जी बेटा, एक सिंगल मेंबर बेंच, एक टू मेंबर बेंच और एक three member bench. Income tax appellate tribunal में जब भी कोई केस जाता है, मान लीजिए मैंने कोई केस फाइल कर दिया ट्रिब्यूनल के अंदर, किसके डिसीजन के अगेंस्ट? Commissioner के डिसीजन के अगेंस्ट, ठीक है जी। और मेरा जो केस है वो नॉर्मल केस में आता है, तो मेरे जो मामले की सुनवाई करेगा वो नॉर्मल बेंच करेगा। नॉर्मल बेंच का मतलब जिसके अंदर दो मेंबर हैं। ज़्यादातर मामलों की सुनवाई दो, दो जो दो मेंबर्स का जो पैनल है वही करते हैं, नॉर्मल बेंच के द्वारा की जाती है। और ध्यान से सुनिएगा, नॉर्मल बेंच के अंदर जो दो मेंबर हैं उनमें से एक मेंबर, एक मेंबर बेटा जुडिशियल होगा, एक मेंबर तो जुडिशियल और एक मेंबर अकाउंटेंट। हाँ जी बेटा, नॉर्मल बेंच के अंदर कम से कम एक मेंबर जुडिशियल, एक मेंबर तो बेटा जुडिशियल होगा और दूसरा अकाउंटेंट मेंबर होगा। और जो स्पेशल बेंच मैंने लिखवाए हैं, स्पेशल बेंच के अंदर जैसे दो से ज़्यादा मेंबर हैं, जैसे मैंने ये स्पेशल बेंच बनाया पांच मेंबर का, तो इसके अंदर कम से कम एक, कम से कम एक अकाउंटेंट होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि सारे के सारे जुडिशियल हो या सारे के सारे अकाउंटेंट मेंबर हो। इन पांच मेंबर में ध्यान से सुनना, इन पांच मेंबर में बेटा ये जो मैंने पांच मेंबर बताए हैं इनमें कम से कम at least one accountant and one judicial member होना चाहिए, ठीक है जी। तो कहने का मतलब income tax appellate tribunal जो संस्था है वो उसके अंदर जो केस की सुनवाई करने के लिए बेटा क्या बनाए जाते हैं, बेंचेस बनाए जाते हैं। बेंचेस तीन तरह के हो सकते हैं, बेंचेस सिंगल मेंबर बेंच हो सकता है, टू मेंबर बेंच हो सकता है, more than two, two single member bench, two जो टू मेंबर्स का बेंच होता है उसको नॉर्मल बेंच बोलते हैं। ज़्यादातर मामलों की सुनवाई नॉर्मल बेंच के द्वारा ही की जाती है। और जो टू मेंबर्स का बेंच होगा उसमें एक तो अकाउंटेंट मेंबर होगा, दूसरा जुडिशियल होगा। और जो दो से ज़्यादा मेंबर वाला बेंच है, ठीक है, तीन या चार या पांच वाला, तो उसमें कम से कम, कम से कम एक अकाउंटेंट मेंबर होना चाहिए और एक बेटा जुडिशियल होना चाहिए, ठीक है जी।
अब आता है कि क्वेश्चन, ज़्यादातर मामलों की सुनवाई कौन करता है? हाँ जी बेटा, ज़्यादातर जो हमारे जो ट्रिब्यूनल के मामलों की सुनवाई करने के लिए कौन सा बेंच यूज़ किया जाता है? Normal bench. स्पेशल बेंच कब यूज़ किया जाता है? हाँ जी बेटा, स्पेशल बेंच यूज़ किया जाता है जब कोई स्पेशल केस हैंडल करना हो, to handle a special case. ठीक है जी, जब कोई स्पेशल केस हो जहां पे प्रेसिडेंट को ये लगता है कि ये केस बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसकी सुनवाई के लिए दो जजेस का पैनल जो है, दो मेंबर्स का पैनल सफिशिएंट नहीं है, तो उस केस में तीन या तीन से ज़्यादा मेंबर्स को का पैनल अलग से बनाया जा सकता है केस की सुनवाई करने के लिए। ठीक है जी। अच्छा, अब आ जाओ जो सिंगल मेंबर बेंच है, सिंगल मेंबर बेंच कब यूज किया जाता है? हाँ जी बेटा, सिंगल मेंबर बेंच के लिए कंडीशन है जब असेसिंग ऑफिसर के द्वारा जो इनकम निर्धारित की गई है, असेसिंग ऑफिसर के द्वारा जो इनकम निर्धारित की गई है, अगर वो पचास लाख से कम है, हाँ जी बेटा सुनना ध्यान से, अगर पचास लाख रुपए से कम का केस है, फिफ्टी लाख, तो उस मामले की सुनवाई, उस मामले की सुनवाई सिंगल मेंबर बेंच भी कर सकता है। हाँ जी बेटा, पचास लाख रुपए तक का मामला हो, पचास लाख रुपए तक के मामले के लिए सिंगल मेंबर बेंच यूज किया जाता है। ठीक है जी, ये ध्यान रखना। तो तीन तरह के बेंचेज हो गए, single member bench, two member bench और मोर देन टू। तो ये आपको पता होना चाहिए कब कब ज़्यादातर केसेस की सुनवाई नॉर्मल बेंच के द्वारा की जाती है जिसमें दो मेंबर होंगे। सिंगल मेंबर बेंच कब यूज़ किया जाता है? जब असेस्ड इनकम पचास लाख रुपए से ज़्यादा ना हो और किसी स्पेशल केस को जो प्रेसिडेंट को लगता है कि ये केस बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर नेशनल इंटरेस्ट इन्वॉल्व है, तो उस केस में उस मामले की सुनवाई करने के लिए स्पेशल बेंच भी बनाया जा सकता है। स्पेशल बेंच के अंदर जो मेंबर्स की संख्या है वो तीन या तीन से ज़्यादा होगी। ठीक है, और ख़ास बात ये है, <clears throat> हाँ जी बेटा, जो डिसीजन लिया जाएगा, decision taken by majority, decision taken by majority, decision taken by majority का मतलब बेटा क्या है, सुनना ध्यान से। मान लीजिए, हाँ जी बेटा, मान लीजिए दो जज, दो मेंबर्स का पैनल बन गया। मान लीजिए मैंने कोई केस फाइल किया और Income Tax Appellate Tribunal ने मेरे मामले की सुनवाई करने के लिए दो मेंबर्स का बेंच बना दिया। इन्होंने मेरे केस की सुनवाई की, इन्होंने मेरे केस की सुनवाई की, बट दोनों का डिसीजन अलग अलग है। इसका डिसीजन कुछ और है, इसका डिसीजन कुछ और है। ठीक है जी, मेरे केस की सुनवाई करने के लिए दो मेंबर्स हैं और दोनों मेंबर्स के ओपिनियन मेरे केस को लेके अलग अलग हैं, दोनों की राय में मतभेद है, तो उस केस में क्या होगा? उस केस में प्रेसिडेंट क्या करेगा, इन मेंबर्स के साथ एक, एक दो मेंबर और ऐड कर देगा। मान लीजिए इसमें एक मेंबर और ऐड कर दिया, ठीक है जी, पहले दो मेंबर थे, अब तीन मेंबर हो गए। अब सुनवाई कितने मेंबर करेंगे? तीन मेंबर करेंगे। फिर ये देखा जाएगा मेजोरिटी बनी या नहीं। मान लेते हैं अब, अब ये जो दो मेंबर हैं, ये दो मेंबर एक तरफ हैं, ठीक है जी, और ये अकेला रह गया, इन दोनों का, इन दोनों की राय सेम है अब। हाँ जी बेटा, जिसको मैंने अंडरलाइन किया, इन दोनों की राय अब सेम है, तो इन दोनों के द्वारा जो डिसीजन दिया जाएगा वो मान्य होगा। कहने का मतलब डिसीजन जो है बेटा वो मेजोरिटी से लिया जाएगा। जब तक बेंच के जो सभी मेंबर्स हैं उनमें मेजोरिटी ना बन जाए। मेजोरिटी का मतलब आप समझते हो, मेजोरिटी का मतलब होता है मोर देन फिफ्टी परसेंट एक, एक साइड हो, ठीक है, एक ही बात के फेवर में हो, तभी वो डिसीजन लिया जाएगा। हाँ जी बेटा, तो अगर जब तक मेजोरिटी नहीं बनती तब तक प्रेसिडेंट क्या करता रहेगा, उसमें मेंबर्स ऐड करता रहेगा, और जैसे ही मेजोरिटी बन जाएगी डिसीजन में, उस डिसीजन को फाइनल कर दिया जाएगा। देखो अब इसको, अच्छा सिंगल मेंबर बेंच में जो है, ये जो ये मैंने मेंबर लिखवाया, ये हमेशा जुडिशियल मेंबर होता है। सिंगल मेंबर में हमेशा जो मेंबर होगा वो कौन सा होगा, जुडिशियल। हाँ जी बेटा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हाँ जी बेटा, अब चलते हैं आगे। हाँ जी बेटा, इसको लिखना ऐसे है, tribunal is divided into several benches. एक बेंच के अंदर नॉर्मली एक जुडिशियल मेंबर होता है, एक अकाउंटेंट, और यदि टोटल इनकम पचास लाख रुपए से ज़्यादा ना हो तो एक मेंबर ही होगा बेंच में, only one member will constitute the bench. ये बेटा सारी बातें लिख लेना, और एक स्पेशल बेंच भी लिख देना, स्पेशल बेंच जिसके अंदर तीन या तीन से ज़्यादा मेंबर भी हो सकते हैं। इसका बेटा स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। चलिए आगे चलते हैं। हाँ जी बेटा, अब आता है process of hearing, hearing of appeal by income tax appellate tribunal. Income tax appellate tribunal मामले की सुनवाई कैसे करता है? हाँ जी बेटा, मामले की सुनवाई करने का प्रोसेस बेटा ऑलमोस्ट सेम है जो हमने उसमें पढ़ा था Commissioner के यहाँ। देखो फटाफट से रीड कर लेते हैं। सबसे पहले बेटा अब Income Tax Appellate Tribunal क्या करेगा, डेट फिक्स करेगा। सबसे पहले सुनवाई की तारीख फिक्स करेगा। जैसे उसमें भी था, Commissioner ने सुनवाई की तारीख फाइनल की थी, ठीक है, along with place of hearing, साथ में प्लेस भी बताया जाएगा कि सुनवाई कौन सी तारीख को होगी, किस जगह पर होगी, और उसकी सूचना, उसकी सूचना भेजी जाएगी दोनों पार्टीज के पास। दोनों पार्टीज का मतलब अपीलेंट के पास भी और डिफेंडेंट के पास भी।
फिर सेकंड स्टेप क्या है? Income tax Appellate Tribunal या बेंच कह लो, the bench will hear the appeal. Bench जो है वो appeal की सुनवाई करेगा ऑन द फिक्स डेट। ठीक है जी, यहाँ पे बेंच वर्ड भी यूज कर सकते हो, बेंच या पैनल भी कह सकते हो। The panel of members will hear the appeal on the fix date. अच्छा, फिर क्या होता है? The appeal may be adjourn. Adjourn का मतलब बेटा क्या होता है? पोस्टपोन। अगर बेंच चाहे तो उस appeal में अगर और ज़्यादा इंक्वायरी की जरूरत हो, उस मामले में अगर और ज़्यादा एविडेंसेस की ज़रूरत हो, तो उसको स्थगित भी किया जा सकता है, एडजर्न किया जा सकता है। एडजर्न का मतलब क्या होता है? पोस्टपोन। ठीक है, ऑन अदर डेट, और दूसरी तारीख दे दी जा सकती है। एंड इन सच केसेस, इस केस में क्या होगा? Appeal will be heard on the respective date. जो भी नेक्स्ट डेट दी जाएगी उस नेक्स्ट डेट को फिर मामले की सुनवाई की जाएगी। ठीक है जी, इसीलिए मैंने बताया था लोग कोर्ट कचहरी के चक्करों से बचते हैं क्योंकि बार बार जाना पड़ता है। ठीक है जी, समय की बर्बादी भी होती है, पैसा भी लगता है, तो इसीलिए लोग कोशिश करते हैं कि कोर्ट कचहरी से ज़्यादा से ज़्यादा बचा जाए। अच्छा चलो आगे क्या है? Income Tax अब ये ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे Commissioner के यहाँ जब appeal डाली जाती है तो उसको एक साल के अंदर सोल्व करना होता है, within one year. Appellate Tribunal के यहाँ जब भी कोई appeal फाइल की जाती है, उस appeal को सोल्व करने का, उस मैटर को सोल्व करने के लिए जो टाइम लिमिट है बेटा वो कितने साल की है? चार साल की। हाँ जी बेटा, चार साल की समय सीमा है। और चार साल कहाँ से काउंट होंगे? जैसे उसमें बताया था Commissioner के केस में, from the end of financial year in which the appeal is filed. हाँ जी बेटा, जिस साल वो appeal डाली गई है, जिस फाइनेंशियल ईयर में appeal डाली गई है, उसके एंड से चार साल के अंदर हर हाल में Appellate Tribunal को अपना डिसीजन सुनाना होगा। और Appellate Tribunal क्या करेगा फिर? Appellate Tribunal will pronounce its order. फिर वो अपना ऑर्डर, ऑर्डर दो चीज़ों में देगा, ओरल Form में भी, ऑर्डर बेटा दो ओरल Form में भी हो सकता है और रिटन। तो ऑर्डर जो है वो हमेशा ध्यान से रखना, सुनना, एक तो ओरल Form में भी होगा और साथ में रिटन Form में। And will communicate the order. उसके बाद ऑर्डर को कम्युनिकेट किया जाएगा। किसके पास कम्युनिकेट किया जाएगा? taxpayer. Taxpayer का मतलब असेसी को। जो भी निर्णय, जो भी निर्णय बेंच के द्वारा लिया जाएगा वो निर्णय taxpayer को भी बताया जाएगा और as well as the assessing officer, साथ में असेसिंग ऑफिसर को कम्युनिकेट किया जाएगा। अब आगे लास्ट पैराग्राफ क्या कहता है? जनरली जो मामले की सुनवाई है वो कौन करता है? अकाउंटेंट मेंबर और जुडिशियल मेंबर। ठीक है जी। हाउएवर, देखो लिखा हुआ है, in some special cases the president of tribunal may constitute a special bench. President बेटा क्या कर सकता है? एक स्पेशल बेंच बना सकता है तीन या तीन से ज़्यादा मेंबर का, जिसमें कम से कम एक अकाउंटेंट मेंबर होगा और कम से कम एक जुडिशियल मेंबर।
ठीक है, और अगर उनके, हाँ जी बेटा, अगर उन मेंबर्स के डिसीजन में किसी तरह का डिफरेंस है, हाँ जी बेटा, अगर अलग अलग मेंबर हैं और उस सभी की राय अलग अलग है तो डिसीजन कैसे लिया जाएगा? मेजोरिटी से। डिसीजन के लिए बेटा मेजोरिटी बनाना जरूरी है। अगर मेजोरिटी ना बने तो प्रेसिडेंट भी उस केस को सुनवाई सुन सकता है और प्रेसिडेंट भी उस केस का निर्णय दे सकता है। ठीक है, कई बार मेजोरिटी नहीं बनती तो प्रेसिडेंट को बीच में इन्वॉल्व होना पड़ता है। ठीक है बेटा, क्लास बेटा बंद होने वाली है।